हेलो दोस्तों, ये मेरा last minute crash course for aptitude ये जो मैंने चलाया है, इसमें मैंने कुछ इलेवन ट्वेल्व वीडियोस डाले हैं, जिसकी मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन की है, प्लेलिस्ट की लिंक मैंने पिन की है, प्लेलिस्ट की लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी हो सके तो मैं पिन कर दूंगा। तो इसका आपको बेनिफिट बहुत ज़्यादा होने वाला है। मैंने सारे टाइप के प्रॉब्लम कवर कराए हैं, एक भी प्रॉब्लम ऐसा टाइप नहीं है जो मैं स्किप किया है। एक हिडन हिडन फिगर्स का जो आएगा वो हाँ मैं कुछ बोल नहीं सकता, उसके लिए मैं कुछ सिखा नहीं सकता, तो वो आपको देखना पड़ेगा खुद से, ठीक है। आपकी नज़र अच्छी होगी तो सॉल्व हो पाएगा, ठीक है। तो ये पूरे वीडियोस एक बार देखो अच्छे से, मैंने सारे के सारे टाइप कवर कराए हैं, सारे शॉर्टकट्स मैंने सिखाए हैं इसी में। तो टोटल तीन तीन साढ़े तीन घंटे का काम है, तीन साढ़े तीन घंटा देख लो तो आपका पूरा का पूरा एप्टीट्यूड क्लियर हो जाएगा। आप बाद में कोई भी बुक सॉल्व कर सकते हो, विदिन फास्ट कोई भी बुक आप सॉल्व कर पाओगे। तो मेरे ख्याल से ये बातें बहुत हो गई, तो स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है सरफेस काउंट, ये वीडियो है सरफेस काउंट पे। तो सरफेस काउंट कैसे किया जाता है, तो जनरली सरफेस काउंट कुछ स्टूडेंट है वो डायरेक्ट करते हैं और कुछ स्टूडेंट है वो इन, आ, लिख के करते हैं। तो मैं आज पहले लिखने वाला अप्रोच सिखा देता हूँ क्या होता है, लिख के करने वाला अप्रोच सिखा देता हूँ। देखो जहाँ पे भी डायरेक्शन दी है तो इसको हम फ्रंट मानेंगे, इसको हम फ्रंट मानेंगे, तो फ्रंट ये हो गया तो राइट ये हो जाएगा, ये राइट साइड हो जाएगी, ये लेफ्ट साइड हो जाएगी, ये बैक हो जाएगी, ये बॉटम हो जाएगी, ये टॉप हो जाएगी, और ये जो पार्ट है इसको हम स्लांटेड पार्ट बोलते हैं, स्लांटेड, ये स्लांटेड होता है। तो टोटल सेवन साइड होती है। तो सेवन साइड आप एक काम करना, बुक पे लिखते वक्त साइड में लिख लो, like top, front, back, bottom, ऐसे आप लिख सकते हो। साइड में लिख के आप सॉल्व करो तो वो ज़्यादा बेटर होता है, आंसर बहुत जल्दी जल्दी मिलते हैं। तो मैं अब यहाँ पे सॉल्व करके दिखाता हूँ कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखो मैं मैं रैंडम साइड से स्टार्ट करता हूँ जनरली, कोई भी ऐसे फिक्स साइड नहीं होती मेरी। तो चलो फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। फ्रंट में कितने साइड से, तो फ्रंट में दो है। बैक से देखेंगे तो बैक में एक ही मिलेगा, तो बैक में एक है, फ्रंट बैक हो गया। अब राइट में एक और दो है तो राइट में दो है, और सिमिलरली लेफ्ट में देखेंगे तो लेफ्ट से एक आएगा तो राइट लेफ्ट हो गया। टॉप में देखेंगे तो टॉप में दो है, टॉप में तीन है तो टॉप में तीन आ गए, और बॉटम में एक आएगा तो बॉटम में एक आ गया। तो स्लांटेड कितना है, तो स्लांटेड एक है, तो एक एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा। तो टोटल सरफेस काउंट कितना आएगा देख लो, तो two plus two four, four plus four eight, eight plus three eleven. तो टोटल सरफेस काउंट आना चाहिए मेरे ख्याल से eleven is the correct answer होना चाहिए। यहाँ पे मैंने ऑप्शंस नहीं दिए हैं, थोड़ी आपकी एक्यूरेसी भी चेक कर लो कितनी है, कितनी आप एक्यूरेट हो इस चीज़ में, ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। आपको एग्ज़ाम में कोई इसका इशू नहीं आए, ठीक है। तो आप एक्यूरेसी आप चेक कर सकते हो खुद की। तो देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम। तो इसमें कैसे चेक करेंगे, तो इसमें भी सेम लॉजिक रहेगा। यहाँ पे उसने ये फ्रंट दे दी है तो फ्रंट ये दे दे तो one two three, three front आएंगे, बैक एक आएगा, प्लस वन बैक आएगा। और राइट अगर देखेंगे तो राइट भी एक आएगा, लेफ्ट अगर देखेंगे तो लेफ्ट इस इस केस में दो आएंगे, टू लेफ्ट आएंगे। टॉप देखेंगे तो इस केस में भी थ्री आएंगे और बॉटम देखेंगे तो इस केस में वन आएगा। तो टोटल सरफेस काउंट कितना होता है, तो सेवन प्लस फोर इलेवन होना चाहिए, इस केस में भी इलेवन आएगा, ठीक है। तो एक चीज़ समझ गए होंगे, ये अगर फ्रंट है तो ये मेरा राइट होता है, अगर ये फ्रंट है तो ये मेरा राइट होता है, ठीक है ना। तो जे जो उन्होंने डायरेक्शन दिया है उसको हम फ्रंट मानते हैं और बाकी सब डायरेक्शन हमारे हिसाब से हम डिसाइड करते हैं, ठीक है। ये भी देखो, इसको भी कैसे सॉल्व करेंगे, इसको भी किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो मैं बहुत फास्ट कर रहा हूँ सॉल्व, तो आप भी कर सकते हो फास्ट, लिख के करोगे तो भी फास्ट ही होगा, पर मैं इस तरीके से करता हूँ। देखो टॉप से स्टार्ट करते हैं, टॉप में वन और टू सरफेसेस है तो टू टॉप सरफेस आएंगे, तो टू बॉटम सरफेस भी है। देखो ये एक सरफेस है बॉटम वाला और ये एक सरफेस है बॉटम वाला, तो टॉप टू है तो बॉटम टू सरफेस है। Front one two three surfaces front surfaces है, तो थ्री सरफेसेस फ्रंट सरफेसेस, तो बैक एक है तो बैक एक है, राइट एक और दो है, राइट सरफेस एक और दो है तो टू सरफेसेस है, तो लेफ्ट सरफेस एक और ये दो, दो ही सरफेस है, लेफ्ट में भी दो सरफेस है, कोई स्लांट सरफेस दिख नहीं रहा है तो स्लांट सरफेस है नहीं। तो टोटल काउंट कर लो फिर से, तो कितना आएगा, एट प्लस फोर ट्वेल्व आना चाहिए, twelve will be the correct answer. तो इस तरीके से इसी स्पीड से अगर आप कर पाओगे सॉल्व तो ये बहुत ईजी हो जाता है, बहुत ही ईजी से सॉल्व हो सकता है, ठीक है। ये देखो इसको हम सॉल्व करेंगे, इसको भी आप फुल स्पीड से सॉल्व कर सकते हो। लिख में डायरेक्ट करते हैं बच्चे, वो भी अच्छी चीज़ है, नहीं कर पाते डायरेक्ट तो वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लिख के करते हो तो बहुत अच्छी चीज़ है। मैं भी लिख के ही करता हूँ, मैं लिख ही रहा हूँ। तो देखते हैं टॉप कितने हैं, टॉप कितने हैं तो टॉप तीन है, टॉप तीन है, वन टू और थ्री। बॉटम कितना है तो बॉटम एक है। फ्रंट, फ्रंट ये दिया है इसने तो फ्रंट एक और दो है, तो बैक कितना होगा तो बैक भी दो होगा सिमिलर। राइट, राइट कितना है वन टू और थ्री है, तो राइट तीन है तो लेफ्ट कितना होगा तो सॉरी राइट एक है तो लेफ्ट कितना है तीन है, तो यहाँ पे एक लिख लेते हैं। स्लांटेड कितना है, स्लांटेड एक है, तो स्लांटेड वन लास्ट में ऐड कर लेंगे। तो टोटल काउंट कितना हुआ, चार प्लस चार प्लस चार मतलब थर्टीन हुआ मेरे ख्याल से, थर्टीन मेरा ख्याल से आंसर सही आना चाहिए। इसको देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे, इसको कैसे सॉल्व कर पाते हैं देखते हैं। तो फ्रंट, उसने फ्रंट दिया है तो वन टू दो फ्रंट आएंगे तो टू फ्रंट है, सिमिलरली टू बैक आएंगे, ये वन और ये टू तो प्लस टू बैक आएंगे। टॉप वन और टू, टॉप टू आएगा, बॉटम, बॉटम सिंगल आना चाहिए, बॉटम एक आएगा। राइट हम अगर लेते हैं तो राइट ये है तो राइट दो आएंगे इस केस में, वन और टू, तो टू राइट आएंगे, तो लेफ्ट देखेंगे तो वन टू और थ्री, तो थ्री लेफ्ट आनी चाहिए, नो स्लांटेड नहीं है, ठीक है। तो six plus five, six plus six twelve, इसमें भी ट्वेल्व मेरा सही जवाब होना चाहिए, ठीक है।
ये देखो ये क्या है, तो इसमें भी हम फ्रंट टॉप साइड देख सकते हैं इजीली। तो टॉप पहले देख लो, वन टू और थ्री, थ्री टॉप है, एक बॉटम है नीचे वाला, एक ही सरफेस है तो एक सरफेस है। इस साइड से अगर देखेंगे, फ्रंट साइड से देखेंगे तो फ्रंट वन और टू सरफेसेस है, फ्रंट टू सरफेसेस है। और बैक अगर देखेंगे तो बैक भी दो सरफेस आएंगे, ये नीचे वाला एक और ये ऊपर वाला एक, दो सरफेस आएंगे। राइट, राइट एक वन टू और टोटल तीन सरफेस राइट में है और लेफ्ट में पीछे से एक सरफेस है, तो एक सरफेस लेफ्ट से, स्लांटेड कोई सरफेस है नहीं। तो टोटल काउंट कितना होता है, तो चार प्लस छः दस, दस और दो बारह, टोटल काउंट आएगा बारह। ठीक है, आप आपके आंसर्स वेरीफाई करा सकते हो, एक दूसरे से वेरीफाई करो या फिर मुझे कमेंट सेक्शन में डालो, मैं उसके आंसर देने के लिए रेडी हूँ। देखो इस टाइप का प्रॉब्लम अगर आता है तो यहाँ पे बच्चों को बहुत प्रॉब्लम फेस होता है। तो पहले नॉर्मल जो है हमारे, जो हमें पता है सरफेसेस, पहले वो काउंट कर लेते हैं। तो टॉप जो सरफेस है पहले वन टू और थ्री, थ्री टॉप है। बॉटम अगर है तो बॉटम वन टू और थ्री, तो बॉटम थ्री है, टॉप और बॉटम हो गए। फ्रंट सरफेस वन है, ठीक है, और सिमिलरली बैक सरफेस भी वन आएगा, तो वन प्लस वन लिख लेते हैं। राइट सरफेस वन टू और थ्री आएगा और लेफ्ट सरफेस वन टू और थ्री, तीन सरफेस आएंगे। अब देखो, अब यहाँ पे डाउट ऐसा होता है कि कर्व सरफेस को एक मानना है या चार मानना है, ये होता है डिपेंड्स ऑन ऑप्शन। पहले आप अगर एक अगर कंसिडर करते हो तो एक आंसर पहले डाल लेते हैं, कितना आता है, तो ये टोटल फिफ्टीन आएगा। अगर मैं चार कंसिडर करता हूँ, इसको अगर मैं चार कंसिडर करता हूँ तो आंसर कितना आना चाहिए था, अगर चार कंसिडर करते हैं तो फोर्टीन प्लस फोर या फिर fifteen plus three, eighteen answer आना चाहिए था। तो देखो अगर ऑप्शन में ये दो ऑप्शन कभी नहीं देंगे एग्जामिनर, ऑप्शन में कभी ये दो ऑप्शन नहीं देंगे एक साथ। तो यहाँ पे ऑप्शन में अगर आपका तीन वैल्यू से भी आगे पीछे हो रहा है आंसर, इसका मतलब उन्होंने सर्कल को चार काउंट किया है, सर्कुलर पार्ट को चार काउंट किया है, या फिर कभी-कभी सिंगल भी काउंट किया तो आपका नॉर्मल सिंगल से काम हो जाएगा। तो ये एक चीज़ सिखानी थी यहाँ पे कि इसको कैसे सरफेस काउंट किया जाता है। तो याद रखना ये चीज़ कि अगर ऑप्शन में तीन का गैप आ रहा है आपका आंसर और फाइनल आंसर में तीन का गैप आ रहा है, इसका मतलब आपने मिस नहीं किया, उन्होंने जो सर्कुलर पार्ट है उसको चार में कंसिडर किया है। ठीक है, तो ये एक चीज़ याद रखना। अब देखो ये तो इजी सा प्रॉब्लम है बहुत। तो top view one two three four, top surfaces four है, बॉटम सरफेसेस वन और टू है, फ्रंट सरफेस वन और टू है, बैक सरफेसेस वन और टू है, राइट सरफेस वन और टू है, लेफ्ट सरफेस है सिमिलरली टू है, स्लांटेड सरफेस है नहीं। तो टोटल काउंट कितना होता है, दस प्लस चार चौदह, फोर्टीन। ठीक है, ये देखो, ये आपको एज अ होमवर्क ले लो, ये बहुत बड़ा और अच्छा सा प्रॉब्लम है, इसको एज अ होमवर्क ट्रीट कर लो आप लोग, ठीक है। इसको घर पे ट्राई करना। ये, ये मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ, ये मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ। तो टॉप सरफेस कितने आएंगे, तो वन टू और थ्री टॉप सरफेस आएंगे। Bottom surface single bottom surface आएगा। देखो सारे एरिया कनेक्टेड है एक दूसरे से, ठीक है ना, इसको अलग अलग नहीं काउंट करना, सारे कनेक्टेड है। तो ऑप्शन नंबर बॉटम सरफेस वन आएगा, बॉटम वन है। फ्रंट कितना आएगा, वन टू थ्री और फोर, तो फोर फ्रंट आएगा। और बैक से अगर देखेंगे तो बैक से भी सेम टू सेम दिखेगा, फोर ही आएगा। राइट देखेंगे तो वन आएगा, राइट देखेंगे, लेफ्ट देखेंगे तो वन आएगा, तो वन प्लस वन टू ले लेते हैं। स्लांटेड दो आएंगे, देखो एक यहाँ से आएगा स्लांटेड, एक यहाँ से आएगा, तो उसको दो पकड़ लेते हैं। तो टोटल ऑप्शन कितना होता है, eight plus four twelve, twelve plus two fourteen, fourteen plus two sixteen, sixteen मेरा सही जवाब होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये देखो, ये भी आपको एज अ होमवर्क है, ये भी आज आपको एज अ होमवर्क ट्रीट कर लो। ये भी इजी सा सवाल है, कोई हार्ड नहीं है, बस अच्छे से लिख के काउंट करो तो आ जाएगा, जल्दबाजी करोगे तो नहीं आएगा, ठीक है। ये मैं करके दिखा देता हूँ, ये मैं करके दिखा, ये सारे प्रॉब्लम किसी भी बुक में नहीं है, मैंने ये खुद अच्छे से ढूंढे हैं प्रॉब्लम आपको देने के लिए। देखो टॉप सरफेस कितने हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, तो टोटल टॉप सरफेस फाइव है। बॉटम सरफेस तो एक ही दिख रहा है तो एक ही है। फ्रंट सरफेसेस, फ्रंट सरफेस उसने ये फ्रंट दिए तो एक और दो, तो दो फ्रंट आएंगे। सिमिलरली बैक भी देखेंगे तो बैक भी ये वन और ये टू, तो बैक भी दो आएंगे। राइट अगर देखेंगे तो राइट में दो सरफेस आएंगे, ये एक पीछे वाला और ये एक सरफेस आएगा, तो ये दो सरफेस आ गए। और लेफ्ट में ये एक सरफेस, ये एक सरफेस आएगा, तो दो सरफेस आएंगे। स्लांटेड में एक ही सरफेस है, स्लांटेड में एक ही सरफेस है, ठीक है। टोटल दस और पाँच पंद्रह, फिफ्टीन सरफेस आ रहे हैं मेरे हिसाब से, फिफ्टीन सरफेस, ये सही जवाब होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे प्रॉब्लम ख़त्म होते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।